नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। मेरा नाम सोनू है और आप देख रहे हैं newspac चैनल। दोस्तों आज की वीडियो है जो अपनी बाइक होती है Hero Glamour Xtec B S six, इसके अंदर इंजन गार्ड लगाने की, क्योंकि मैंने मार्केट के अंदर पता किया था आज इसका इंजन गार्ड अवेलेबल नहीं है कि कोई मेटल का या वैसे कोई फाइबर का कोई मिला नहीं मुझे, तो मैंने खुद ही इंजन गार्ड बनाया है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि बिना इंजन गार्ड के ये बाइक बहुत ज़्यादा मतलब जब बारिश में या कीचड़ में चलती है तो बिल्कुल सारा कीचड़ इंजन पे और हेड की तरफ चला जाता है, जो मड होता है। तो ये वाला मैंने मेटल का इंजन गार्ड बनाया है और इसका डायग्राम भी वीडियो में डाल दूंगा और इसको कितना मैंने कहाँ पर कट किया और कितना जो मेटल का टुकड़ा लिया था वो भी मैं अभी आपको बता देता हूँ। थोड़ा सा नज़दीक ले आइए कैमरे को, थोड़ा सा आप भी नज़दीक आइए थोड़ा सा। तो सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ, दिख रहा है पूरा वीडियो में। ये तकरीबन ग्यारह इंच, ग्यारह इंच का भी ले सकते हैं आप ये मेटल का टुकड़ा, और एक फिट का भी ले सकते हैं। अब कहाँ कहाँ ये बेंड किया गया है वो देख लीजिएगा। सबसे पहले नज़दीक में दिखाइएगा थोड़ा, साढ़े पाँच इंच पे इसको बेंड किया गया है। दूसरा साढ़े आठ इंच पे बेंड किया गया है, ये वाला दूसरे वाला दो बेंड है, एक साढ़े फर्स्ट जो साढ़े पाँच पे है और सेकंड वाला साढ़े आठ पे है। अब इसकी चौड़ाई, कितना चौड़ा हमें ये लेना है, तो ये देख सकते हैं आप, इसको तकरीबन आप साढ़े छः इंच ले सकते हैं और सात भी ले सकते हैं। सात लेंगे तो इधर आपका कैटलिक कन्वर्टर को टच करेगा राइट साइड, और इधर थोड़ा सा बाहर हो जाएगा इंजन से। तो इसको आप चौड़ा तकरीबन साढ़े छः इंच ले लें। अभी एक अंदर इसमें ना पत्ती लगेगी, ये पत्ती आपको मोड़ कर लगानी है। तो इसको हमें इंजन से कितना दूर रखना है ये ये देख लीजिएगा आप। तो इंजन से हमें तकरीबन ये दो दो इंच की पत्ती हमें लेनी है और इसी के अंदर भी ये होल भी यहीं करना है, होल भी कर देना दो इंच के अंदर, यानी होल भी हो जाए दो इंच के अंदर, इसकी लंबाई भी दो इंच हो, तो ये थोड़ा सा इंजन से दूर रहेगी। अगर ज़्यादा दूर हम कर देते हैं, पूरी अगर बड़ा लगा देते हैं ये वाला गार्ड, तो होता क्या है, ब्रेकर पे या फिर जो फ्रंट सस्पेंशन है वो दबेगा या ब्रेकर आएगा तो वो टायर टच होगा इसके साथ, मडगार्ड टच होगा। तो इसीलिए आप इस तरह से छोटा बना सकते हैं। ये दो इंच और साढ़े छः इंच चौड़ा, साढ़े पाँच इंच पे फर्स्ट बैंड और साढ़े आठ इंच पे दूसरा बैंड, इसका इसका दूसरा बैंड आपको डालना है। आप बिल्कुल इजीली खुद बना सकते हैं या थोड़ा सा कहीं किसी मैकेनिक की सहायता से भी इसको बना सकते हैं। अब ये कैसे फिट करता हूँ और कैसी इसकी फिटिंग रहती है, इसके लिए मैं अभी इसको पहले इसको पेंट करूंगा। मेरे पास अभी और कोई पेंट अवेलेबल नहीं है। अगर ब्लैक पेंट होता मेरे पास तो मैं कर देता, बट मेरे पास अभी वाइट कलर अवेलेबल है तो मैं वाइट पेंट इसको कर देता हूँ और फिर प्रॉपर फिटिंग की वीडियो आपको दिखाता हूँ। और अभी मैं जो इंजन गार्ड मेटल का बनाया है उसको मैं पेंट करने वाला हूँ ताकि जल्दी रस्टिंग ना हो। तो उसके लिए मेरे पास ये वाइट कलर है, कैन है चार सौ एम एल का, और ये दीजिएगा। और ये जो मेटल का गार्ड बनाया है वो है engine guard Hero Glamour Xtec B S six का। पहले इसकी जो ये साइड है यहाँ पे पेंट करूँगा, क्योंकि अगर इस साइड पहले पेंट कर दिया फिर साइड पलटूंगा तो ये पूरा का पूरा चिपक जाएगा। और ये जो ऊपर की साइड है इसको मैं बाद में पेंट करने वाला हूँ। पहले यहाँ पेंट होगा, पहले ऊपर की साइड पेंट होगी, देन जो ये साइड है फ्रंट की ये पेंट होगी। और इसको न्यूज़पेपर पे रख लिया है। अभी स्टार्ट करते हैं इसकी पेंटिंग। और लगभग सिंगल कोट इस पे लग चुका है। ये थोड़ी देर में सूख जाएगा, उसके बाद इसके आगे दूसरी साइड है वहाँ पर पेंट करते हैं। तो फाइनली इंजन प्लेट जो इंजन कवर है वो लगने के बाद कुछ इस तरह से लुक आता है। यहाँ से देखेंगे तो इतनी बाहर दिखाई देगी ये प्लेट, और फ्रंट से कुछ इस तरह से दिखाई देगी। ये बिल्कुल यहाँ पे कीचड़ नहीं जाने देगी पीछे, जैसे यहाँ तक ये ख़राब हो चुका था पहले कीचड़ से, तो ये बचाएगी यहाँ पर बिल्कुल ही कीचड़ नहीं जाएगा। और दिखा देता हूँ मैं इसको दूसरी साइड से भी। ये देख सकते हैं आप, ये कैटलिक कन्वर्टर के बीच थोड़ा सा स्पेस रखा है ताकि बाइक जब चले और हाई आरपीएम पे हो तो ये प्लेट इसके साथ टच होकर वाइब्रेट ना करे, इसीलिए थोड़ा सा गैप रखा है। अगर बड़ी लगाते तो फिर बाहर हो जाती और जब गड्ढे वगैरह आते तो ये इधर प्लेट लगती, इसीलिए इसको काट करके छोटा किया है, पहले बड़ा लगाया था। और पत्ती इस साइड से अंदर की तरफ कस दी गई है। एंड दूसरी साइड से यहाँ पर जो ये लेग गार्ड का स्क्रू होता है, बारह नंबर की चाबी से खुल जाता है ये, इसके अंदर इसको कनेक्ट कर दिया गया है। तो फाइनली काफ़ी सुंदर लुक आता है और वाइट कलर भी अच्छा लगता है क्योंकि ब्लैक और वाइट का कॉम्बिनेशन है। पहले भी बाइक में वाइट स्टिकरिंग की गई है। तो इस तरह से आप इंजन प्लेट बना सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, जल्द मिलते हैं नए वीडियो के साथ।